नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि माइटोकेल सीटी कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है माइटोकेल सीटी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और माइटोकेल सीटी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि MitoCal CT Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन व्यक्तियों के लिए MitoCal CT Capsule को लेना जरूरी होता है और किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दांतों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड़ियों और दांतों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड़ियां और दांत कमजोर होने लग जाते हैं. हड़ियां कमजोर होने की वज़ा से हड़ियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है, कैल्शियम की कमी की वज़ा से दांतों की जड़े कमजोर हो जाती है, और दांत भंगुर होकर तूटने लगते हैं, और छोटे बच्चों में कैल्शियम की क बच्चों में रिकेट्स हो सकता है। और अदल्स में Osteo-M hayatia और Osteoporosis ओने का रिस्क अधिक हो जाता है। ओस्टियो पोरोसिस एक हड्डियों का रोग है, जिसमें हड्डियां बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है, जिसकी वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है. शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है, कैल्शियम के साथ विटामिन D भी लेना जरूरी होता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्श की कमी हो सकती है अगर आप कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए अकेले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स ले रही हैं तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार हैं क्योंकि विटामिन दी के बिना आपके शरीर में कैल्शियम का अवशोशन नहीं होगा और आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशाप के जरीए शरीर से बाहर निकल जाएंगे इसलिए कैल्शियम और विटामिन डी को एक साथ लेना जरूरी होता है माइटोकेल सीटी कैपसून में कैल्शियम के साथ साथ विटामिन डी भी होता है इसलिए आपको विटामिन डी के सप्लिमेंट्स अलग से लेने की जरूरत नहीं होती है दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि म माइटोकेल सीटी कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है माइटोकेल सीटी कैपसूल का उप्योग शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर हड्यों में फ्राक्चर होने पर रूमेटोड अर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस होने पर शरीर के जोड और जोव्यक्ति मिर्गी या दोरों की दवाईयां ले रहे हैं जैसे Phenobarbital Phenitoin उन व्यक्तियों को भी Dr. MytoCal CT Capsule को लेने की सला दे सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है और किन व्यक्तियों को MytoCal CT Capsule को लेने की जरूरत पड़ सकती है जो व्यक्ति शुद्र शाकाहारी डाइट लेते हैं और दूद दही जैसे डेरी प्रोडक्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है इसलिए ऐसे व्यक्तियों को MytoCal CT Capsule को लेने की जरूरत पड़ सकती है महिलाओं में मेनोपॉस के बाद एस्टोजन हॉर्मोन का प्रडक्शन कम हो जाता है जिसकी वज़ा से महिलाओं में मेनोपॉस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है और ऑस्टियोपॉरोसिस होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और ऑस्टियोपॉरोसिस से बचने के लिए डॉक्टर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी MytoCal CT Capsule को लेने की सला दे सकते हैं अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि प्रोटीन और नमक का सेवन अधिक मात्रा में करने से शरीर से कैल्शियम ज्यादा मात्रा में बाहर निकलता है अगर आपने स्टेरोइड दवाईयां जैसे प्रेड्मिसोलोन, मिथाई प्रेड्मिसोलोन, डिफलाजा कोरट और बीता मिथासोन आधी दवाओं का सेवन लंबे समय तक किया है, या कर रहे हैं, तो आपका डॉक्तर माइटोकेल सीटी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है, क् इसके अलावा किड्नी फेलियर होने पर भी शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है, जिन व्यक्तियों को लाक्टोज इंटॉलरंस की समस्या है, उन व्यक्तियों में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है, लाक्टोज इंटॉलरंस की समस्या होने पर व्यक्ति दूद क को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है जिसकी वजह से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द पेट में गैस पेट में भारीपन दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती है तो ये लक्षन लैक्टोज होता है माइटोकेल सीटी कैपसूल को आप हलके गर्म दूद या हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर माइटोकेल सीटी कैपसूल को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं माइटोकेल सीटी क कैपसूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई दोज में ही लेना चाहिए। माइटोकेल सीटी कैपसूल को कितने समय तक लेना चाहिए। यहां उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकता है। इसलिए माइटोकेल सीटी बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोध दूर्ट को माना जाता है। और दूर्ट से बने उत्पाज जैसे की पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मातरा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शि होता है अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रति दिन एक लीटर डूट को दो भागों में बांट कर सुबह शाम पी लेता है तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है इसके अलावा मूंग डाल बादाम नारियल सोया बीन आम संतरा और आवला भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो MitoCal CT Capsule एक बहुत ही सुरक्षत दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में MitoCal CT Capsule की वज़़ से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन अगर आप MitoCal CT Capsule को recommended dose से ज्यादा dose में लेते हैं तो इसकी वज़़ से blood में calcium का level ज्यादा हो सकता है जिसको hypercalcemia भी कहते हैं शरीर में calcium का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है कुछ research में यह पाया गया है कि blood में calcium का level ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है kidney में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना mitocal ct capsule को ज्यादा dose में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए अब हम discuss करेंगे कि mitocal ct capsule को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए thyroid की tablet और mitocal ct capsule को एक साथ नहीं लेना चाहिए क्योंकि thyroid की tablet और mitocal ct capsule को एक साथ लेने से thyroid की tablet का अवशोशन कम हो सकता है जिसकी वजह से thyroid की tablet की प्रभावशीलता कम हो सकती है अगर आप thyroid की tablet को लेते हैं, तो आपको thyroid की tablet और mitocal ct capsule में 8 से लेकर 10 घंते का gap रखना चाहिए. kidney की कोई समस्या होने पर और kidney में पत्री होने पर mitocal ct capsule को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए. आपको mitocal ct capsule को लेते समय iron के supplement लेने से बचना चाहिए. क्योंकि calcium के साथ iron के supplement लेने से calcium शरीर में iron के अवशोशन को रोक सकता है. विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका mitocal ct capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.